हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एस्पिरेंट्स में। एंड देखिए, जो EPFO के एग्ज़ाम है, चाहे वो एओ और ईओ के हों या फिर एपीएफसी, उन सभी के एग्ज़ाम्स डेट काफ़ी नज़दीक है और आपको रिवीजन के लिए मात्र एक हफ्ते बचे हैं। तो हम चाहते हैं कि आप सभी हमारे साथ रिवीजन करें और हम अभी फ़िलहाल पहला चैप्टर जो है, जिसका नाम है औद्योगिक संबंध, उसको रिवाइज करेंगे। देखिए, हिस्ट्री, ज्योग्राफी या फिर पॉलिटी, ऐसे सारे सब्जेक्ट जो हैं वो लगभग सभी लोग रिवाइज करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, लेकिन आप उसको समय नहीं दे पा रहे हैं। तो हम आपका समय बचाने के लिए चाहते हैं कि आपके साथ रिवाइज करें इन चीज़ों को, जिससे हमारा भी थोड़ा सा फ़ायदा हो और आपका भी फ़ायदा हो जाए। तो सबसे पहले औद्योगिक संबंध से ही शुरू करेंगे। तो पहला चैप्टर क्या है, इसका नाम है औद्योगिक संबंध। तो औद्योगिक संबंध दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला नाम है इसका उद्योग और दूसरा नाम है संबंध। और ये औद्योगिक संबंध किन दोनों लोगों के बीच होता है? ये होता है नियोजक और नियोक्ता के बीच, ठीक है। तो नियोजक और नियोक्ता को इंग्लिश में बोलेंगे एम्प्लॉय एंड एम्प्लॉयर, यानी कि आपको जो रोजगार दे रहा है वो हो गया एम्प्लॉयर, और जो रोजगार पा रहा है यानी जिसको रोजगार मिल रहा है वो हो गया है एम्प्लॉय। यानी कि आप सभी अगर इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उदाहरण के रूप में अगर हम समझें तो आप सभी हैं एम्प्लॉय बनना चाहते हैं, ठीक है। आप सभी एम्प्लॉय बनना चाहते हैं, जबकि EPFO जो है, ठीक है, EPFO जो है वो बनना चाहता है एम्प्लॉयर। अब इसी के रूप में इसको हम आसानी से समझ सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, कुछ शर्तें होती हैं, नियोजन की शर्तें, इसी पर आधारित होता है यह संबंध। तो अभी फ़िलहाल EPFO को अगर उदाहरण के रूप में लें तो उदाहरण हमारे लिए शर्तें क्या हैं, यानी कि हमारे शर्तें हैं कि हम एग्जाम्स को पास करना होगा और उसके बाद ही हम एम्प्लॉय यहाँ बन सकते हैं। ओके, तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जो है उसके अनुसार अगर हम बात करते हैं करें तो औद्योगिक संबंध से उत्पादन में सामाजिक संबंधों का बोध होता है। यानी कि जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, समझिए कि एक फैक्ट्री है जिसके अंदर कुछ चीज़ें प्रोडक्शन हो रही हैं, वहाँ पे एम्प्लॉय भी है और एम्प्लॉयर भी है, तो इन दोनों के बीच जो संबंध होगा, उस जो सामाजिक संबंध होंगे, यानी कि अगर किसी व्यक्ति को चोट लग जाता है तो उसकी देखभाल करना, उसके जो हेल्थ एक्सपेंडिचर हैं उसको व्यय अपने तरफ से व्यय करना, ये सब चीज़ें क्या होता है कि दिखाता है एक सामाजिक संबंध, यानी उन दोनों के बीच कैसे सामाजिक संबंध हैं उसी को कहा जाता है यहाँ पे औद्योगिक संबंध, ठीक है। तो यहाँ एक क्रिकाल्डी एक व्यक्ति थे जिनकी एक पुस्तक है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में इस पुस्तक के बारे में भी पूछा जाता है। तो क्रिकाल्डी के अनुसार यहाँ पे कहा जाता है कि हिंदी वाली चीज़ें अगर हम देखें तो उद्योगों के अंतर्गत, ठीक है, उद्योगों के अंतर्गत श्रमिकों और प्रबंधकों के बीच जो संबंध विकसित होता है उसी को औद्योगिक संबंध कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, श्रमिकों और प्रबंधकों यानी कि जो मैनेजमेंट लेवल है और जो एम्प्लॉई हैं उनके बीच जो संबंध होता है उसी को हम औद्योगिक संबंध कहते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे होते हैं स्टेटमेंट्स जिनके बारे में कभी-कभार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। वैसे अगर आप किसी अगर स्कूल या कॉलेज के दिन में इन सब चीज़ों को पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे आपके लिए ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। ये जो भी व्यक्ति इन चीज़ों को कहे रहते हैं, जैसे कि किसी ने कोई परिभाषा दी है तो ये परिभाषा आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ फ़िलहाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। पी एच कैल्सनमैन ने क्या कहा है ये भी थोड़ा सा पढ़ लीजिए। औद्योगिक संबंध उद्योग में नियोक्ता और कर्मचारियों के बीच का संबंध है। इसके अंतर्गत विभिन्न श्रम संघों, राज्य और श्रम संघों और नियोजकों और सरकार के बीच संबंध सम्मिलित है। ये देखिए इन्होंने क्या किया कि दो चार उदाहरण डाल दिए यहाँ पे और अपनी परिभाषा को थोड़ा सा बदल दिया। यानी कि आप यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो सरकार है, ठीक है, यानी कि गवर्नमेंट, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट हो या फिर जो लोकल लेवल की गवर्नमेंट है उसको भी यहाँ पे शामिल कर दिया गया। इसके अलावा जो कंपनियाँ हैं उनको शामिल कर दिया गया। इसके अलावा जो भी व्यक्ति काम करने वाले हैं, यहाँ पे तीन लोगों को इन्होंने ऐड कर दिया और एक अलग परिभाषा दे दी। लेकिन अब यहाँ हम कुछ और परिभाषाएँ देखेंगे जहाँ कि समय की बदलती परिस्थितियों के अनुसार कहा जाता है कि क्या हो सकता है इसकी परिभाषा। खैर देखिए परिभाषाएँ यहाँ पे कई सारी दी गई हैं, लेकिन कुछ पढ़ लेंगे तो हमें थोड़ा सा आसानी हो जाएगी। यहाँ पे एच ए क्लैग के अनुसार कहा गया है कि औद्योगिक संबंध में श्रमिकों और उनकी संस्थाओं, नियोजक और उनकी संस्थाओं के साथ राज्य जैसी संस्थाओं का भी अध्ययन किया जाता है। इन्होंने भी यही बात किया कि एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशन किस प्रकार से होगा, इस पे बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं गवर्नमेंट के ऊपर भी, कि सरकार जो है या फिर स्टेट। यहाँ पे देखिए राज्य कहने का मतलब सिंपल सा है, जो भी इनकी इंग्लिश परिभाषा होगी वहाँ पे स्टेट शब्द यूज किया गया होगा। स्टेट का मतलब यहाँ पे सरकार से होता है, यानी कि जो भी गवर्नमेंट चला रहे हैं उन लोगों से, ना कि राज्य जैसे हमारे यहाँ यूपी है, एमपी है, ऐसे चीज़ों से नहीं होता। तो जो भी देखिए यूरोपियन लोग या फिर अमेरिकन लोग हैं, स्टेट शब्द का यूज वो भी आज से सौ साल दो सौ साल पहले इसीलिए यूज करते थे कि वो सरकार कहना चाहते थे, गवर्नमेंट के बारे में कहने के लिए स्टेट शब्द का यूज करते थे। औद्योगिक संबंध के समान तत्व ये क्या होते हैं, जैसे कि औद्योगिक वातावरण कैसा है। अब यही सारी चीज़ें देखिए प्रश्नों में पूछा जाता है कि औद्योगिक संबंध के समान तत्व इनमें से कौन-कौन से होते हैं। तो औद्योगिक वातावरण यानी कि औद्योगिक वातावरण का कैसा है, तो ये अच्छा होना चाहिए और बिना उद्योग के औद्योगिक संबंध की परिकल्पना नहीं की जा सकती। ध्यान रखिएगा, स्टेटमेंट टाइप के अगर क्वेश्चन पूछे जाएँ तो इस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं कि बिना उद्योगों के भी औद्योगिक संबंध की परिकल्पना की जा सकती है, तो ये स्टेटमेंट क्या होगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। आगे है नियोजक और कर्मचारियों का अस्तित्व, ये दो चीज़ें भी होना ज़रूरी है, यानी कि जो भी एम्प्लॉई है और एम्प्लॉयर है, इन दोनों का भी अस्तित्व होना चाहिए। इन दोनों के अस्तित्व के बिना कोई भी औद्योगिक संबंध नहीं स्थापित किया जाता है, सकता है। अब उदाहरण के रूप में हम देख लेते हैं कि कब सपोज करिए कोई कंपनी है जैसे कि टेस्ला है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि हम देखते हैं बहुत सारे वहाँ पे रोबोट यूज किए जाते हैं। तो जो एम्प्लॉयर है, यानी कि एलन मस्क की बात करें, एलन मस्क और वो जो रोबोट है उसके बीच कोई औद्योगिक संबंध नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि वो जो रोबोट हैं उनके कोई डिमांड नहीं हो सकती, उनके अंदर कोई सजीव चीज़ नहीं है जिससे वो सोचने समझने की उसकी इस प्रकार की क्षमता हो जैसे कि मनुष्य सोच सकते हैं। तो ना तो उनको कोई सैलरी चाहिए, ना ही कोई बोनस चाहिए, ना ही कोई हेल्थ सुविधा चाहिए, ना ही कोई अन्य सुविधाएँ चाहिए। तो इन दोनों के बीच क्या हो सकता है, मशीन और एक व्यक्ति के बीच या फिर मशीन या मशीन के बीच कोई भी एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशन नहीं हो सकता। आगे चलिए देखिए, मजदूरी के संबंध जो हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं इसमें, ठीक है। तो मजदूरी वाले संबंध जो होते हैं, जैसे कि कार्य करने रहे हैं, कोई व्यक्ति कार्य कर रहा है और वहाँ पे मजदूरी दिया जा रहा है, तो वो भी आपके लिए ज़रूरी है एक संबंध स्थापित करने के लिए। ओके, आगे है कि वाणिज्य, व्यापार और व्यवसाय, इन चीज़ों के लिए भी जो है वो क्या है कि INDUSTRIAL RELATION जो है वो ज़रूरी है। वाणिज्य व्यापार में जहाँ अहम भूमिका निभाते हैं नियोजक और कर्मचारी अपने लाभ को बढ़ाने का प्रयास करते हैं। तो हर जो नियोजक होता है, यानी कि जो एम्प्लॉयर होता है, वो सोचता है कि कैसे अपने प्रॉफिट को बढ़ाया जा सकता है, मैक्सिमम से मैक्सिमम किया जाता है। सपोज करिए कोई व्यक्ति है जो एक्सपोर्ट करना चाहता है और वो चाहता है कि जैसे ही किसी चीज़ का दाम, जैसे चीनी की कीमत जो है वो विदेशी मार्केटों में बढ़ रही है, क्योंकि वहाँ पे जो डिमांड है वो ज़्यादा हो रही है, तो डिमांड बढ़ने से वजह से क्या होगा कि वहाँ पे जो प्राइस है वो भी बढ़ने लगेगा। तो कोई व्यक्ति समझिए कि इंडिया में है और अफ्रीका में चीनी की कीमतें बढ़ रही हैं, तो वो सोचेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाया जा सके, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से एक्सपोर्ट करने का कोशिश करेगा। लेकिन जो व्यक्ति है जो बोरा उठा के ला रहा है, चीनी का बोरा है, वो सोचेगा कि इतना सारा काम करना पड़ा है, हमें भी कुछ प्रॉफिट मिले, सिर्फ जो मालिक है वो ही क्यों कमाए। तो ये भी कहेगा कि सर हमारा थोड़ा सा जो भत्ता है, हमारा जो मजदूरी है, उसको थोड़ा सा बढ़ाया जाए। तो इसीलिए कहना है ना, वाणिज्य यानी कि कॉमर्स जिसको बोलते हैं, यानी कि जब भी को किसी वस्तु का लेन देन हो रहा है, व्यापार हो रहा है या व्यवसाय हो रहा है, तो यहाँ पे भी एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशन इम्पॉर्टेंट हो जाता है।
आगे बात करते हैं, यहाँ पे देखिए एक मैप बनाने की कर आपको बताने का प्रयास किया जा रहा है कि किस प्रकार से औद्योगिक संबंध जो है वो श्रमिकों, नियोजकों और श्रमिकों श्रमिकों और श्रमिकों के बीच का भी संबंध होता है, श्रम संघों का भी संबंध होता है। श्रम संघ क्या होते हैं? सपोज करिए कि किसी फैक्ट्री में 200 लोग काम कर रहे हैं और बगल में भी कोई फैक्ट्री है, वहाँ पे भी 100 लोग काम कर रहे हैं। ऐसे करके एक राज्य के अंदर, यानी कि सपोज करिए उत्तर प्रदेश को ही एक उदाहरण ले लीजिए। उत्तर प्रदेश के अंदर सपोज करिए कि 200 कंपनियाँ हैं और ऐसे हर कंपनी में 100-200 लोग मिलके या फिर 40-50 लोग मिलकर कम से कम 10,000 लोग काम कर रहे हैं। तो इन सभी का एक क्या होता है, कभी-कभी यूनियन बन जाता है कि सभी कंपनियों से लोग अपना अपना नेता चुनते हैं, उसके बाद वो मिलके कहीं और किसी और को नेता चुनते हैं। इस प्रकार से मिलके एक श्रम संघ बना लिया जाता है, यानी कि यूनियन, ट्रेड यूनियन बना लिया जाता है। वही ट्रेड यूनियन क्या करते हैं, आपके हड़ताल जब होता है वहाँ पे काम करते हैं। जैसे कि जब ट्रेड यूनियन चाहेगा कि मजदूरी नहीं बढ़ रही है समय से, तो वो क्या करेंगे, हड़ताल करेंगे। तो सभी जो यूपी में कंपनियाँ होंगी उन सभी जगहों पे क्या होगा कि हड़ताल हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं ट्रेड यूनियन। तो ये भी श्रमिकों और जो नियोजक या फिर नियोक्ता, एम्प्लॉय और एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के बीच संबंधों को भी डिसाइड करते हैं। औद्योगिक संबंधों की बदलाव की अवधारणा की बात करें तो ये अवधारणा किस प्रकार से हुई औद्योगिक संबंध में, तो इसको चार स्तर पर बांटा गया। पहले में है प्रत्यक्ष संबंध, दूसरे में था अप्रत्यक्ष संबंध, तीसरे में बात था त्रिपक्षीय संबंध और विभिन्न निकायों के साथ संबंध में हम चौथे को डिसाइड करते हैं। अगर देखिए यहाँ पे बारी-बारी से अगर हम इसको डिसाइड करें कि कौन-कौन से स्तर के संबंध हैं, तो यहाँ पे औद्योगिक लोकतंत्र की भी बात की गई है। तो ध्यान रखिएगा ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है आपके प्रीलिम्स में। तो औद्योगिक लोकतंत्र यानी कि इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी संबंध शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग है ये किसने किया, ये थे वेब्स। वेब्स जो थे उन्होंने ही सबसे पहले औद्योगिक लोकतंत्र की परिभाषा दी थी। औद्योगिक लोकतंत्र क्या होता है, जैसे कि हमारे देश में लोकतंत्र होता है, यानी कि सोचने समझने और किसी भी क्रियाकलाप की जो स्वतंत्रता होती है उसी को लोकतंत्र कहा जाता है। तो इसी को इंडस्ट्री में यानी कि किसी कंपनी के अंदर इसी को लागू करना ही इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी कहा गया। अब पहले स्तर का जो प्रत्यक्ष संबंध है वो किस प्रकार से होता है, तो इसमें देखिए एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर जो है वो डायरेक्ट आमने सामने बैठते हैं और अपना बार्गेनिंग पावर दिखाते हैं। यानी कि अगर देखिए किसी को भी समस्या है, एम्प्लॉय को या फिर एम्प्लॉयर को, एम्प्लॉय चाहता है कि उसकी सैलरी बढ़ाई जाए तो वो सीधा जो है वो एम्प्लॉयर से बोलेगा जैसे कि आप अपने किसी कंपनी में काम करते हैं तो आप सीधा अपने मैनेजर से बोलेंगे या फिर मैनेजमेंट में जो भी लोग होंगे जिनके अंडर में ये चीज़ें होती हैं, सैलरी बढ़ाना या फिर किसी प्रकार की सुविधा लेना, तो उन चीज़ों के लिए आप सीधा उसी मालिक से ही बात करें, इसी को बोला जाएगा प्रत्यक्ष संबंध। यानी समस्याओं का समाधान विचार विमर्श के माध्यम से सीधा सामने आमने सामने बैठकर किया जाए, इसको स्टेज वन बोला जाता है। ओके, स्टेज टू में क्या होता है कि अप्रत्यक्ष तौर पर ये सब चीज़ें की जाती हैं, यानी कि उद्योगों के विस्तार और उत्पादन में वृद्धि धीरे धीरे होने के कारण श्रमिकों का श्रमिकों की संख्या में वृद्धि होने लगी। इससे के वजह से क्या हुआ कि श्रमिक और नियोजक के शोषण से बचने के उद्देश्य से संगठित होना आरंभ कर दिया। यानी कि अब क्या होगा कि यूनियन बनने लगा, किसी कंपनी में सौ लोगों का एक यूनियन बन गया। दूसरी तरफ नियोजक भी जो था अपना संगठन बनाने लगे, यानी कि जो कंपनी के मालिक थे वो भी अपना जो है एक संगठन बनाने लगे। आपने इतिहास में पढ़ा होगा अहमदाबाद के मामले में और मुंबई के मामले में कि किस प्रकार से जब महात्मा गांधी अब वहाँ से दक्षिण अफ्रीका से वापस आए तो उन्होंने यहाँ पे भी देखा कि बहुत सारे लोग थे जो बिरला, टाटा, ये सब लोग ट्रेड यूनियन अपना यूनियन बना के रखे हुए थे, यानी कि व्यापारियों का जो यूनियन था वो, और श्रमिकों की समस्याओं का निवारण प्रबंधन के द्वारा किया जाने लगा। तो ये लोग जो थे अब क्या हुआ कि अपना संगठन बना लिए और इन्होंने कहा कि अब जो भी श्रमिकों की समस्या होगा वो मैनेजमेंट देखेगा। यानी कि जैसे आजकल हम बात करते हैं एचआर कौन है या फिर आ, बाकी के मैनेजमेंट का कौन देखेगा, इन सब चीज़ों को ही हम कहने लगे कि प्रबंधन देखेगा, मैनेजमेंट। यानी कि यहाँ पे एचआर की बात होने, ह्यूमन रिसोर्स कौन करेगा। तो आगे हुआ कि नियोजक जो था वो बीच में मैनेजमेंट को ला दिया, यानी कि बीच में समझिए कि एचआर आ गए। अब क्या हुआ, अब या तो ये श्रमिक इनसे डिपेंड बात करें, जो भी लेबर हैं, या तो एचआर से बात करें, या फिर पहले वो ट्रेड यूनियन को अपना समस्या बताएँ और ट्रेड यूनियन बात करेगा मैनेजमेंट से, ठीक है। तो इस प्रकार से बीच में जब कोई आने लगा तो इसको बोला गया स्टेज टू। स्टेज थ्री की बात करें अगर हम तो स्टेज थ्री में त्रिपक्षीय संबंध यानी कि ट्राई पार्टाइट रिलेशनशिप की बात की गई। किसी देश के विकास हेतु उद्योगों का के विकास पर बल दिया जाने लगा और श्रमिकों की समस्याओं को दूर करने हेतु सरकार द्वारा कल्याणकारी यानी welfare स्टेट घोषित किया जाने लगा। तो गवर्नमेंट यहाँ पे बीच में आ गई। गवर्नमेंट ने कहा कि देखिए हम सभी का विकास चाहते हैं, यानी कि जो व्यापारी हैं वो भी विकास करें अपना, वो भी अपना धन अर्जित करने के जो भी पॉसिबल चीज़ें हैं वो करें, जबकि जो एम्प्लॉई हैं वो भी अपने तरीके से सारी कुछ चीज़ें मैनेज करें। तो इसी में सरकार ने जब कहा कि कल्याणकारी राज्य, यानी कि लगभग उस चीज़ की बात होने लगी कि आपको मिनिमम वेजेज जो है एक गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि जो न्यूनतम मजदूरी है वो सभी को मिल सके, जिससे औद्योगिक संबंध जो हैं वो परस्पर सकारात्मक बने रहें, जिससे जो भी इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आ रहा था उस समय वो लगातार बना रहे, उसमें किसी प्रकार की समस्या ना उत्पन्न होने पाए। इसके अंतर्गत क्या हुआ कि नए श्रम कानून भी बनाए गए, ठीक है। उसके अलावा उद्योगों के नियोजक और श्रमिकों के साथ सरकार की भागीदारी भी यहाँ पे देखी गई। उसके अलावा संविधान में देखिए कितने सारे संशोधन किए गए और संविधान में पहले से भी उन चीज़ों को डाला गया कि किसी से बंधुआ मजदूरी ना कराया जा सके या फिर ज़बरदस्ती किसी से काम ना किया जाए। आर्टिकल तेईस और चौबीस भी जोड़ा गया और उसके अलावा डी पी एस पी में बहुत सारे आर्टिकल जोड़े गए। तो इन सब चीज़ों को ही हम ती स्टेज थ्री के रूप में देखते हैं और इसे भी इसे त्रिपक्षीय संबंध भी कहा गया। जैसे कि गवर्नमेंट बीच में आ गई और एम्प्लॉई एक तरफ हो गया और लेबर यूनियन एक तरफ हो गया। यानी कि अब यहाँ पे अगर हम तीर बना के इधर देखें तो यहाँ पे आ जाएगा आपका एम्प्लॉयर, ठीक है, एम्प्लॉयर आ जाएगा, जबकि यहाँ पे एम्प्लॉई आ जाएंगे। तो एम्प्लॉइयों ने क्या किया कि श्रम संघ बनाया और जबकि एम्प्लॉयर जो थे वो एम्प्लॉयर मैनेजमेंट बनाया और अब सरकार जो है उन दोनों से बात करेगी। तो अब देखिए सरकार आने की वजह से क्या हुआ कि यहाँ पे एक एक एम्प्लॉई से तो बात नहीं कर सकता कोई गवर्नमेंट। सपोज कि यहाँ पे योगी आदित्यनाथ बैठे हुए हैं और कह रहे हैं कि आप ट्रेड यूनियन जो आप सब समस्याएं वो भी लेके आएँ और जो भी यहाँ पे जो बड़े-बड़े व्यापारी हैं उनके जो मैनेजमेंट के लेवल लोग हैं वो भी अपनी समस्या लेके आएँ कि क्यों इन दोनों के बीच टकरार हो रहा है। तो योगी जी क्या करते हैं कि एक एक एम्प्लॉय को तो बुलाएंगे नहीं। एम्प्लॉय अगर उत्तर प्रदेश में ही बात करें तो फैक्ट्रियों में काम करने वाले लोगों की संख्या लाखों होगी, तो उन सभी की तो समस्या सुन नहीं सकते। वो सभी क्या करेंगे, अपने ट्रेड यूनियन को अपनी समस्याएं बताएंगे, जबकि जो बड़े व्यापारी हैं जैसे कि अडानी हो गए, अंबानी हो गए, वो क्या करेंगे, अपने लोगों को भेजेंगे यहाँ पे, अपने जो ह्यूमन रिसोर्स वाली टीम है उनको भेजेंगे, कहेंगे कि जाइए बात करिए और समस्या का समाधान करिए। तो वो सभी क्या होता है, योगी जी के पास अपनी अपनी समस्याएं लेकर आते हैं और बताते हैं कि हमारी ये समस्या है, हमारी ये समस्या है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, उसमें बार्गेन पावर दिखाती है, बोलती है कि चलिए ठीक है, हम इन चीज़ों को सुधारने का प्रयास करेंगे। हो सकता है इसमें सरकार अपने तरफ से भी कुछ प्रयास करे, ठीक है, यानी कि अपने तरफ से हो सकता है कुछ चीज़ें अनुकूल बनाने का प्रयास करे। आगे देखिए स्टेज फोर की बात करें अगर हम, तो विभिन्न निकायों के साथ संबंध, इनको ही हम स्टेज फोर का संबंध बोलते हैं। औद्योगिक संबंध को प्रभावित करने के अनेक कारक और भी हो सकते हैं, जैसे कि श्रम फेडरेशन। अब यहाँ पे क्या हुआ, श्रम फेडरेशन आ गया, यानी कि लेबर फेडरेशन क्या है, न्यायालय भी आ गई यहाँ बीच में, और स्वैच्छिक निकाय यानी वॉलंटरी जो लोग हैं वो भी इस चीज़ में आ गए। और उद्योगों के विकास और औद्योगिक संबंधों की सीमा को विस्तृत होने के अनेक कारण भी बताए गए। इसके अतिरिक्त ये सब जो कारण थे वो भी यहाँ पे कारक जो हैं वो भी बीच में आ गए। अब क्या हुआ, यहाँ पे नियोजक और श्रमिक अपने अपने उद्देश्यों को ध्यान में रखकर एक दूसरे के प्रति सहयोग और मतभेद की भावना रखते हैं, बल्कि यह बाहरी कारणों से भी प्रभावित होते हैं। यानी कि अब क्या हुआ, नियोजक पर अन्य प्रभावकारी कारक भी यूज होने लगे, मतलब आने लगे, और जबकि श्रमिकों पर भी कुछ चीज़ें बाहरी तत्व, जिसको हम बोलते हैं ना बाहरी तत्व, वो प्रभाव डालने लगी इन सब चीज़ों पे, इससे ये सब चीज़ें प्रभावित हुई। तो देखिए पहला क्लास यहाँ पे हम ख़त्म करना चाहेंगे कि 20 मिनट हो गया है, और दूसरा क्लास हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे औद्योगिक संबंधों का विस्तार क्षेत्र तथा महत्वपूर्ण विषय जो हैं वहाँ से स्टार्ट करेंगे। ओके, सो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.